जय हिंद दोस्तों, और कैसे हैं आप सब लोग। बहुत बहुत स्वागत है आपका study shala 2.0 के इस परिवार में। और दोस्तों हमने देखा है अभी तक कि पॉलिटी के हमने छः Mock test कर लिए हैं और काफ़ी हद तक काफ़ी कुछ कवर कर लिया है। और जैसा कि मैंने बताया था कि मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के ऊपर एक सेशन रखूंगा और उसमें हम बात करेंगे कि क्वेश्चंस एक्चुअली में पूछे कैसे गए हैं। पिछले साल जब पेट का एग्जाम हुआ था तो उसके जो पहला और दूसरा पाली था उस दोनों में क्वेश्चन किस प्रकार से पूछे गए थे उसको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे और ये जानेंगे कि हमने जो अभी तक Mock test किया है वो किस हद तक जो है वो कारगर साबित होगा। और अगर आपको लगे कि इसमें से कुछ चेंजेस करने चाहिए या जो इम्पोर्टेंट टॉपिक निकल के आएगा, अगर आप कहेंगे तो उस पर मैं एक दो Mock test और अभी करा दूंगा, क्योंकि अभी हमारे पास करीब करीब सात आठ दिन टाइम है। तो चलिए समय ना गंवाते हुए देखते हैं आज के हमारे जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का ये सेट है, करीब बारह क्वेश्चंस का ये सेट है और इसमें देखेंगे, इसमें डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन दूंगा आपको दोस्तों मैं। डिटेल एक्सप्लेनेशन मतलब कि जो भी क्वेश्चंस आए हैं उसके आसपास के जितने क्वेश्चंस बन सकते हैं वो सारे डिटेल के साथ मैं आपको समझाऊंगा। और आप इस इस वीडियो को बहुत ही अच्छे से देखिए, सारी चीज़ आपकी काफ़ी सारी चीज़ अराउंड सिक्सटी परसेंट सिलेबस में आज इसी में आपका रिवाइज करवा दूंगा। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन होने वाला है, तो पूरे सेशन तक जुड़े रहिएगा हमारे साथ और इसमें से एक भी क्वेश्चन मिस मत करिएगा, क्योंकि आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है और जो पेपर कैसा आता है वो बेसिकली इसी के ही इर्द गिर्द आएगा, तो आप बिल्कुल भी मत छोड़िएगा। तो चलिए समय ना गंवाते हुए पहले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। दोस्तों यहाँ पे पूछ रहा कि बंगाल का जो पहला गवर्नर जनरल था वो कौन था। ये क्वेश्चन मैंने आपको कई बार जो है यहाँ पे बताया है और आज भी अभी भी बता रहा हूँ कि जो बंगाल का पहला गवर्नर जनरल है वो कौन है, इसके बारे में आपको यहाँ पे बताना है। तो बंगाल का जो पहला गवर्नर जनरल था वो कौन था? लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग था। ठीक है दोस्तों, Lord Warren Hasting, Lord Warren Hasting जो है पहला गवर्नर जनरल था। और यहाँ पे एक बात और बता दूं, चार पांच लोगों के और नाम है। अच्छा यहाँ पे देखिए पेन का जो ऑप्शन है ये वाइट कलर का ऑप्शन यहाँ पे है नहीं, अगर होता तो मैं यहाँ पे ज़रूर देता। ठीक है, तो उम्मीद करूँगा आप लोग ब्लू में येलो में ठीक ठाक सहूलियत साथ देख लेंगे। लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग थे, ये बंगाल के जो है पहले गवर्नर जनरल थे। ठीक है, फर्स्ट गवर्नर जनरल। अब इनके समय पे दो तीन चीज़ें आपको बता दूं। इन्होंने जो द्वैध शासन है यानी कि डबल गवर्नमेंट जिसको बोलते थे उसको ख़त्म किया था, इन्होंने ख़त्म कर दिया था द्वैध शासन को। ठीक है, इन्हीं के टाइम पे जो रेगुलेटिंग एक्ट आया था आपका, रेगुलेटिंग एक्ट आया था सत्रह सौ तिहत्तर में। ठीक है, रेगुलेटिंग एक्ट आया था और रेगुलेटिंग एक्ट के बारे में हमने एक वीडियो बनाई हुई है, उस पर हमने सारी डिटेल में चीज़ें डिस्कस की है। लॉर्ड क्लाइव के बारे में बता दूं आपको, जो बैटल ऑफ प्लासी हुआ था, बैटल ऑफ प्लासी, जो प्लासी का युद्ध हुआ था सत्रह सौ सत्तावन में, उसकी जो, उसके जो लीडर थे वो लॉर्ड क्लाइव थे। लॉर्ड लिटन को बहुत ही बुरा जो है गवर्नर जनरल माना जाता है, क्योंकि 1878 में जो वर्नाकुलर प्रेस एक्ट था, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट, ये इन्हीं के टाइम पे आया था। ठीक है दोस्तों, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट इन्हीं के टाइम पे आया था। 1877 में जो दिल्ली दरबार हुआ था, पहला दिल्ली दरबार, वो भी इन्हीं के समय पे ही हुआ था। उस समय पे जो है डेक्कन जो एरिया है साउथ का, वहाँ पे सूखे पड़े थे, तो इस वजह से 1877 के जो दिल्ली दरबार था उसकी काफ़ी आलोचना भी हुई थी। ठीक है दोस्तों, लॉर्ड रिपन जो थे वो कौन थे? लॉर्ड रिपन जो थे वो बहुत ही अच्छे गवर्नर जनरल थे। इनको हम इल्बर्ट बिल कंट्रोवर्सी के लिए जानते हैं। इल्बर्ट बिल कंट्रोवर्सी जो हुई थी वो इन्हीं के टाइम पे हुई थी। और लॉर्ड रिपन को क्या और कहा जाता है दोस्तों? इनको बोला जाता है father of local self governance, यानी कि जो पंचायती राज सिस्टम है, यहाँ पे मैं आपको बता दूं, father of local self governance, यानी कि जो लोकल सेल्फ गवर्नमेंट है वो कौन थे? लॉर्ड रिपन थे इसके हेड, सॉरी इनके फादर थे। ठीक है, लॉर्ड रिपन ने और भी अच्छे काम किए। इन्होंने वर्नाकुलर जो प्रेस एक्ट था, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट, उसको ख़त्म कर दिया। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट आया कब था? अट्ठारह सौ अठहत्तर में आया था, लॉर्ड लिटन लेके आए थे, उसे इन्होंने ख़त्म किया था। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आप रीनोट करिएगा, ये पूछा जा सकता है। ठीक है, भारत के संविधान में जन स्वास्थ्य एवं स्वच्छता ये किस सूची में शामिल है? दोस्तों अगर हम देखें सातवीं अनुसूची को, तो उसमें जो शक्तियां हैं वो तीन भाग में बटी है। एक तो संघ की शक्ति है, संघ सूची, एक राज्य की शक्ति है और एक समवर्ती सूची है। अब यहाँ पे आप बताइए कि समवर्ती सूची किस देश के संविधान से ली गई। मैंने बहुत बार आपको बताया है, आपको यहाँ पे बताना है। संघ सूची में कुल सौ विषय हैं, राज्य में इकसठ हैं और समवर्ती में टोटल सड़सठ सब्जेक्ट है, सड़सठ विषय है। ठीक है, अब इसमें से कौन सा ऐसा है जो जिसमें जन स्वास्थ्य एवं स्वच्छता शामिल है? तो जन स्वास्थ्य एवं स्वच्छता जो है ये किस में आएगी? ये आपकी आएगी राज्य सूची में। ठीक है, अब राज्य सूची में आता है जन स्वास्थ्य एवं स्वच्छता। ठीक है, चलिए, भारत में पंचायती राज व्यवस्था इसके अंतर्गत रखी गई थी। यहाँ पे आपको बताना है पंचायती राज व्यवस्था को किस जो मतलब आप या तो कहिए इन किसी सेक्शन में ऐसा कुछ दिया गया था जिसके बाद पंचायती राज व्यवस्था को नींव रखी गई थी, तो यहाँ पे आपको बताना है। अब देखिए मूल अधिकार में ऐसा कुछ लिखा नहीं गया है, तो कहाँ से लिया गया है? राज्य के नीति निदेशक तत्व। अगर राज्य के नीति निदेशक तत्व में हम जाएंगे तो वहाँ पे लिखा गया है कि आर्टिकल अगर हम बताएं यहाँ पे तो आर्टिकल नंबर 40, अभी आगे क्वेश्चन पूछा गया है इस पे कि किस आर्टिकल के अंतर्गत पंचायती राज व्यवस्था की बात की गई है, तो जो आर्टिकल नंबर 40 है राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत में, उसमें पंचायती राज व्यवस्था को सुदृढ़ करने के लिए बात की गई है। मूल अधिकार दोस्तों आप जानते हैं 12 से लेके आर्टिकल 35 तक है।
मूल कर्तव्य आप इक्यावन ए जानते हैं, राज्य के नीति निदेशक तो आप जानते हैं छत्तीस से लेकर इक्यावन तक है। इस सारी चीज़ों पे मैं बहुत डिटेल में डिस्कस कर चुका हूँ, कहाँ से लिया गया मूल अधिकार क्या क्या है, सब चीज़ें मैंने आपको बताई है। फिर भी यहाँ पे मैं कुछ चीज़ें और आपको बता दूँ, जो चौदह से लेकर अट्ठारह तक जो आर्टिकल है वो क्या है, समानता का अधिकार है, ठीक है, इसमें समानता की बात की गई है। अट्ठारह के बाद उन्नीस से लेकर जो बाईस है वो स्वतंत्रता के बारे में है, स्वतंत्रता के ऊपर है, ठीक है। तेईस और चौबीस जो है ये शोषण के विरुद्ध अधिकार है, शोषण के विरुद्ध अधिकार। पच्चीस से लेकर अट्ठाईस जो है धार्मिक स्वतंत्रता है, ठीक है दोस्तों, धार्मिक स्वतंत्रता। और उनतीस तीस जो है ये जो आपके अल्पसंख्यक होते हैं, अल्पसंख्यक, उसमें केवल अल्पसंख्यक कौन कौन से, धार्मिक एवं भाषाई अल्पसंख्यक जो होते हैं, और कोई नहीं, दो ही अल्पसंख्यक की बात की, धार्मिक और भाषाई। और बत्तीस क्या आपका संवैधानिक जो उपचार होते हैं यानी कि रिट्स जो होते हैं उनके बारे में बात की गई है। अब बाकी और डिटेल में जो आर्टिकल्स है वो हमारा जो आप जाएंगे मॉक टेस्ट है फंडामेंटल राइट्स के ऊपर, वहाँ आप देख सकते हैं। ये इतनी चीज़ें मैंने आपको यहाँ पे बता दी। शिक्षा का अधिकार एक मौलिक अधिकार है, ये किस अनुच्छेद में है? तो शिक्षा का अधिकार आपका आर्टिकल नंबर 21 ए में है। आर्टिकल में 21 में क्या है? जीवन जीने का अधिकार। इसी में एक और आर्टिकल आता है निजता का अधिकार, ठीक है, निजता का अधिकार भी इसी में आता है। और निजता के अधिकार पर अगर मैं बात करूं, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जजमेंट है Puttaswamy judgement. Puttaswamy judgement, Puttaswamy case जो हुआ था ये 2017 का था, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि जो निजता है यानी कि सिक्रेसी है, वो प्राइवेसी जो है वो सबका फंडामेंटल राइट्स है, वो आर्टिकल नंबर 21 का था। आर्टिकल नंबर 16 में ये लिखा गया है कि राज्य नौकरी देने के मामले में या किसी और आ, कामों के मामले में, जैसे आप एडमिशन लेना चाहें गवर्नमेंट कॉलेज वगैरह में, तो इन सब के मामलों में वो भेदभाव नहीं कर सकता। किस किस जो, जो उसमें सेक्शन दिए गए किस किस बेसिस पे, तो वो जाति, धर्म का, race, gender, place of birth यानी कि जहाँ पे आपका जन्म हुआ है वो उस प्लेस के आधार पर, ये सब के आधार पे वो भेदभाव नहीं कर सकता। आर्टिकल नंबर 24 जो है वो बच्चों के जो शोषण के विरुद्ध है, ठीक है। आर्टिकल नंबर 24 जो है वो बच्चों के शोषण के विरुद्ध अधिकार है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर पाँच की बात करते हैं, उद्देश्य प्रस्ताव इनमें से किसने प्रस्तुत किया था? उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया था जवाहरलाल नेहरू जी ने। कब किया था? थर्टीन्थ दिसंबर 1946 में। और ये उद्देश्य प्रस्ताव पास कब हुआ था? 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस में, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ ध्यान दीजिएगा कि जब उद्देश्य प्रस्ताव क्या था, इस यही जो बेसिस था, उद्देशिका जो हमारा आज का है, उद्देशिका जो यूएसए के संविधान से ली गई है, वो बेसिकली ये जो उद्देश्य प्रस्ताव था उसी पे निर्धारित, उसी पे आधारित थी, ठीक है। अब महात्मा गांधी के बारे में यहाँ पे कुछ चीज़ें बता दूं। महात्मा गांधी जो पहला सत्याग्रह किए थे, जो सबसे इम्पोर्टेंट था, जो वो चंपारण सत्याग्रह था, ठीक है। उसके बाद 1978 में ये गए थे वहाँ पे अहमदाबाद मिल स्ट्राइक इनके लिए इम्पोर्टेंट था, अहमदाबाद मिल स्ट्राइक। 1920 में इन्होंने असहयोग आंदोलन किया था। तो ये सारी चीज़ें और भी चीज़ें हैं, ज़्यादा डिटेल में बता। एक हाँ, यहाँ पे इंपॉर्टेंट एक चीज़ और बता दूँ, 1924 में एक सेशन हुआ था आईएनसी का, बेलगाम सेशन, ठीक है, बेलगाम सेशन। बेलगाम सेशन एकमात्र ऐसा सेशन था जिसकी अध्यक्षता गांधी जी ने की थी। और अगर यहाँ पे मैं सुभाष चंद्र बोस की बात करूँ तो उन्होंने दो सेशन की अध्यक्षता की थी, उन्नीस सौ अड़तीस और उन्नीस सौ उनतालीस। इसको हरिपुरा सेशन बोलते हैं, इसको त्रिपुरी सेशन बोलते हैं। लेकिन हुआ क्या था, त्रिपुरी सेशन में ये अध्यक्षता कर रहे थे लेकिन गांधी जी इनके खिलाफ हो गए थे, तो इनको ये जो है अपनी इच्छा से इन्होंने त्याग दिया था उस पद को, और फिर उन्होंने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी दोस्तों। फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी। फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना कब की थी? उन्नीस सौ उनतालीस में। अच्छा, I N I N A का नाम सुना होगा आपने सुभाष चंद्र बोस का। तो I N A के जो हेड बने थे ये उन्नीस सौ तिरालीस में बने थे। I N A की स्थापना किसने की थी दोस्तों? I N A की स्थापना 1942 में की थी मोहन सिंह जी ने, मोहन सिंह जी ने, ठीक है। तो ये सारी डिटेल आप यहाँ पे याद रखिएगा कि इस क्वेश्चन से रिलेटेड था, इसलिए मैंने सब बता दिया। भारतीय संविधान के इस अनुच्छेद में अल्पसंख्यकों के हित निहित हैं, तो मैंने अभी बात की थी अल्पसंख्यकों के जो अधिकार है वो उन्नीस, उनतीस और तीस में है। चलिए 25 में आपको बताया है, 25 धार्मिक स्वतंत्रता का है, 21 जीवन जीने का है। ये अस्पृश्यता, अस्पृश्यता जो अनटचेबिलिटी है उसको खत्म करना है, ठीक है। तो आर्टिकल नंबर 17 इसके बारे में बोलता है। इनमें से क्या राज्य सूची में सम्मिलित है? राज्य सूची में क्या क्या आता है दोस्तों? राज्य सूची में ये सारे आते हैं, केवल जो हमारी दंड प्रक्रिया संहिता है यानी कि इंडियन पीनल कोड है, ये इस केंद्र में होता है। इंडियन पीनल कोड ये 1860 में आया था। टीबी मैकॉले आप सुने होंगे, टीबी मैकॉले जो थे वो इसके जो ये पूरा कोडिफिकेशन था, ये जो कानून को कोडिफाई किया गया था लॉ को, इसमें इन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट योगदान दिया था टीबी मैकॉले ने। और ये पहले लॉ मेंबर भी थे इंडिया के, जो ब्रिटिश इंडिया था उसके पहले लॉ मेंबर थे, ठीक है। और अब दूसरी बात देखिए, यहाँ पे पुलिस पुलिस है, चाहे कानून व्यवस्था है, चाहे जेल है, ये सारे आपके स्टेट के सब्जेक्ट में आते हैं, ठीक है। तो ये सारे गलत हो जाएंगे, सही क्या होगा? दंड प्रक्रिया संहिता। चलिए, निम्नलिखित में से क्या भारतीय संविधान की विशेषता नहीं है? अब यहाँ पे देखिए, आपको बताना है कि जो भारतीय संविधान की विशेषता है वो क्या नहीं है। अब यहाँ पे देखिए कुछ चीज़ें यहाँ पे दी गई हैं, इन्हीं में मैं डिटेल में आपको समझाता हूँ। जो सेमी सेमी फेडरल सिस्टम है दोस्तों, अर्ध संघीय व्यवस्था। देखिए दोस्तों, हमारा संविधान पूरा पूरी तरह से संघ नहीं है। संघीय व्यवस्था कब कब खत्म हो जाती है, जैसे इमरजेंसी आ जाती है तब भी वो संघीय व्यवस्था ना होके वो एकीकृत जो न्याय व्यवस्था हो जाती है वो हो जाती है, क्योंकि राज्यों के पावर को ख़त्म ही कर दिया जाता है। तो हमारा संघ जो है वो पूर्ण एकदम शुद्ध संघ नहीं है, मिला जुला संघ है, ठीक है। तो कुछ कुछ ऐसी सिचुएशन है जिसमें वो संघीय व्यवस्था को ख़त्म कर दिया जाता था, उनमें से एक क्या है, इमरजेंसी है, ठीक है। तो हमारा जो संविधान है वो अर्धसंघीय है, तो ये तो है, ठीक है। तो ये ऑप्शन खत्म हो गया, नहीं पूछा है यहाँ पे, ठीक है। प्रतिबद्ध न्यायतंत्र, इसको हम बाद में देखते, पहले ये देखते शक्तियों का वितरण। शक्तियों का वितरण मतलब किसके बीच में, स्टेट, एक सेकंड, स्टेट एंड सेंटर, यानी केंद्र और राज्य के बीच में जो शक्तियों का बंटवारा है वो तो हमारे यहाँ की विशेषता बिल्कुल है। आप सातवीं अनुसूची पढ़ लीजिए, सातवीं अनुसूची में राज्य के सब्जेक्ट, केंद्र के सब्जेक्ट, समवर्ती सूची के सब्जेक्ट सारे डिटेल में लिखे गए हैं। लिखित संविधान बिल्कुल है, तो ये भी गलत हो गया, ये भी गलत हो गया। संविधान की सर्वोच्चता, जी हाँ, हमारे देश में संविधान सर्वोच्च है, लेकिन अगर आप ब्रिटेन की बात करें तो ब्रिटेन में कौन सर्वोच्च है? ब्रिटेन में संविधान सर्वोच्च नहीं है, वहाँ पे संसद जो है वो संविधान से ज़्यादा सर्वोच्च है, लेकिन भारत में संविधान ही सब कुछ है। प्रतिबद्ध न्यायतंत्र का मतलब होता है जो ज्यूडिशरी है वो बद्ध है, प्रतिबद्ध है, मतलब कि बॉन्डेड है, कुछ चीज़ों से बधी हुई, लेकिन ऐसा भारत में नहीं है। भारत में ज्यूडिशरी क्या है, इंडिपेंडेंट है। तो यहाँ पे पूछा है विशेषता नहीं है, तो ये गलत हो जाता है। तो ये है एक्चुअली न्यायतंत्र जो हमारा है वो इंडिपेंडेंट है, इंडिपेंडेंट ज्यूडिशरी हमारे यहाँ, वो प्रतिबद्ध नहीं है, बॉन्डेड नहीं है। निम्नलिखित में से क्या भारतीय नागरिकों को आर्थिक न्याय प्रदान करता है? दोस्तों हमारे संविधान में तीन प्रकार के न्याय की बात की गई है, ठीक है। वो तीन क्या है? सामाजिक, आर्थिक और राजनैतिक, ठीक है। सामाजिक न्याय क्या होता है कि जाति धर्म के आधार पर किसी के साथ भेदभाव ना हो, ठीक है, इसको सामाजिक न्याय बोलते हैं। आर्थिक न्याय क्या होता है? अगर कोई गरीब है, कोई अमीर है, तो गरीबी अमीरी के बेसिस पर उनके साथ भेदभाव ना हो, इसको आर्थिक न्याय बोलते हैं। और राजनैतिक न्याय क्या है? राजनैतिक न्याय का मतलब है कि किसी कोई इलेक्शन हो रहा हो या कोई पोस्ट हो, तो किसी खास एक जाति धर्म के आधार पर उस पोस्ट के लिए कोई आ, कोई उनको किसी तरह से अलग ना किया जा सके। तो ये तीनों न्याय हमारे संविधान में लिखे गए हैं। तो जो सामाजिक और आर्थिक न्याय है वो बेसिकली जो राज्य के नीति निदेशक तत्व हैं वो प्रदान करते हैं, और जो राजनीतिक न्याय है वो हमारा फंडामेंटल राइट्स प्रदान करता है, यानी कि मौलिक अधिकार। मौलिक अधिकार कहाँ से लिया गया? यूएस से लिया गया है, ठीक है। टोटल छः मौलिक अधिकार हैं, पहले कितने थे? सात थे, लेकिन बाद में छः हो गए। कब? चौवालीसवें संशोधन अधिनियम 1978 में, जब जो है संपत्ति के अधिकार को कहाँ डाल दिया गया? 300 ए में डाल दिया गया। मूल कर्तव्य कितने हैं?
दस है थे पहले, अभी कितने हैं? ग्यारह हैं। छियासवें संशोधन अधिनियम 2002 से 10 से 11 कर दिया गया। मूल कर्तव्य कहाँ से लिया गया? यूएसएसआर से लिया गया, यानी कि पहले वाला रशिया। और मूल कर्तव्य जो है वो बेसिकली क्या है? लीगली बाइंडिंग नहीं है, आप चाहें तो उसका पालन करें, चाहे तो ना करें। चलिए, भारतीय संविधान में कौन सा अनुच्छेद राज्य सरकारों को ग्राम पंचायत के आयोजन के लिए निर्देशित करता है? ठीक है, तो यहाँ पे मैंने ये आर्टिकल पहले ही बताया था, अभी भी बता रहा हूँ कि जो आर्टिकल नंबर 40 है ये राज्य सरकारों को ये निर्देश देता है कि आप पंचायतों का विकास करें, पंचायतों को सुदृढ़ करें, उनको स्ट्रांग बनाएं, उनको इनकरेज करें। तो जो पंच, अब यहाँ पे एक देख लीजिए, पंचायत जो सब्जेक्ट है अगर उसको माने हम तो ये राज्य की सूची में आता है, ठीक है। इसीलिए आप देखेंगे कहीं पे त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था है, कहीं पे द्विस्तरीय है, कहीं पर अलग अलग नाम से है, अलग अलग जगहों पे अलग अलग लेयर में है, ठीक है। आर्टिकल नंबर 38 क्या बोलता है दोस्तों? आर्टिकल नंबर 38 ये बोलता है कि जो एस सी, एस टी या वीकर सेक्शन है उनका प्रमोशन करना चाहिए, उनको प्रमोट करना चाहिए सोसाइटी में, इकोनॉमिकली, सोशली, पॉलिटिकली, हर तरफ से उनको प्रमोशन देना चाहिए। तो जो बेसिकली जो हमारा रिजर्वेशन है वो एक, एक तरह से इस आर्टिकल को एम्पावर करता है, ठीक है। आर्टिकल नंबर 44 की अगर मैं बात करूं तो ये बात करता है समान यूनिवर्सल यानी कि समान नागरिक संहिता के बारे में, ठीक है, यानी कि सबके लिए सेम सेट ऑफ लॉ, चाहे वो हिंदू हो, चाहे मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, कोई भी हो, कि सबके लिए एक ही लॉ। अब अनुच्छेद नंबर 46 देखिए क्या बोलता है। अनुच्छेद 46 बोलता है कि जो वीकर सेक्शन है वहाँ पे उनको जो है सुविधा देनी चाहिए। सॉरी, यहाँ पे 38 जो है ये आपको बात करता है सोशल, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल जस्टिस की, ठीक है, सोशल, इकोनॉमी और पॉलिटिकल जस्टिस की बात करता है, ठीक है, यहाँ पे देख लीजिए, ठीक है। त्रिस्तरीय जो पंचायती राज व्यवस्था है ये विचार किसने रखा था दोस्तों? पंचायती राज के जो जनक होते हैं उन्हें किसको बोला जाता है? लॉर्ड रिपन को। लॉर्ड रिपन के बारे में मैंने अभी आपको पिछली जो स्लाइड थी वहाँ डिटेल में बताया था। बलवंत राय मेहता कमेटी सबसे पहली कमेटी थी जो जो हमारा इंडिपेंडेंट इंडिया था यानी कि स्वतंत्र भारत था, वहाँ पे बनाई गई थी 1957 में। इन्होंने कहा था कि त्रिस्तरीय यानी थ्री टायर गवर्नमेंट होना चाहिए, लोकल सेल्फ गवर्नमेंट। उसमें क्या होना चाहिए? गांव में गांव पंचायत हो, फिर ब्लॉक पे ब्लॉक लेवल की पंचायत हो, फिर जिले पे जिला लेवल पंचायत हो, ठीक है, ये इन्होंने बोला था। तो यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा सही, यही ऑप्शन सही हो जाएगा। अशोक मेहता कमेटी ने त्रिस्तरीय नहीं बोला था, इन्होंने टू टायर बोला था। और ये कमेटी कब आई थी? 1977 में आई थी। इन्होंने दो स्तरीय बोला था, इन्होंने कहा था कि बीच वाले की ज़रूरत नहीं है, गांव और ज़िले में ही रहना चाहिए और ज़िले में जो है वो इम्पोर्टेंट उसको बना दीजिए। लॉर्ड रिपन को मैंने बताया आपको father of local self government है, इनमें से ये कोई नहीं, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा ए। अब यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, यहाँ पे कि जो एक चार कमेटियाँ बेसिकली यहाँ पे बैठी थी। चार कमेटियों में आपने बलवंत राय मेहता देख ली उन्नीस सौ सत्तावन में, उसके बाद अशोक मेहता आए थे 1977 में, दो और आई थी। एक तो, तो एक तो थी यहाँ पे जीवी के राव समिति, ये 1985 में आए थे, और एक एल एम सिंघवी समिति आई थी, वो 1986 में आई थी। तो आपको यहाँ पे ये चारों समितियाँ जो है इंपॉर्टेंट है। हो सकता है किसी का वर्ष पूछा जा सके या किसी का जीवी के राव समिति में गवर्नमेंट को रिकमेंडेशन यही मिला था कि यार आप ना जो पंचायती राज व्यवस्था है उनको संवैधानिक दर्जा दीजिए, उनको शक्तियाँ प्रदान कीजिए, ऐसे वो जो है काम नहीं कर पाएंगी। तो इसी वजह से पंचायती राज को कब संवैधानिक दर्जा दिया गया था? नाइन्टी नाइन्टी टू में, उन्नीस सौ बानवे में, सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट, इससे निगम को, नगर निगम वगैरह को, इससे पंचायती को, तो उन्नीस सौ बानवे में दिया गया था वो रिकमेंडेशन। यही सेम रिकमेंडेशन एल एम सिंघवी ने भी दी थी 1986 में। तो इन्हीं सबके रिकमेंडेशन पे उन्नीस सौ बानवे में पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा दिया गया था। चलिए 12 क्वेश्चन टोटल पूछे गए थे पिछले साल, दो पालियों में एग्जाम हुआ था और ये आखिरी क्वेश्चन है। और राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल पूछा। मैंने अपने पॉलिटी के मॉक टेस्ट में राज्यसभा लोकसभा पे काफ़ी डिटेल्ड में क्वेश्चन बनाए थे और वहाँ पे जाके प्रैक्टिस करिए, आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। और यही सब क्वेश्चन आपके अगले सेट के जो एग्जाम होंगे 15 और 16 अक्टूबर में, यही सब क्वेश्चन आने वाले हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को अच्छे से देखिएगा, बार बार इसी सबको रिवाइज करिएगा। अभी मैं एक दो वीडियो और पॉलिटी के अपलोड करूंगा और उम्मीद करूंगा कि आपको अच्छे से चीज़ें समझ में आ रही होंगी और अच्छा स्कोर करेंगे आप, ठीक है। तो राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल होता है छः साल, राज्यसभा का कोई कार्यकाल नहीं होता, मैंने पिछले लेक्चर में बताया था आपको, छः साल होता है। और एक बटा तीन जो सदस्य होते हैं ये हर दो साल में रिटायर हो जाते हैं, ठीक है। उनका जो टाइम पीरियड है, टेनर है, वो ख़त्म हो जाता है। पाँच साल किसका कार्यकाल होता है? पाँच साल लोकसभा कार्यकाल होता है, ठीक है। और एक चीज़ यहाँ ध्यान दीजिएगा, संविधान ने लोकसभा और राज्यसभा का कार्यकाल फिक्स नहीं किया है। ये जो कार्यकाल फिक्स किया गया है, ये एक एक्ट आपने सुना होगा, रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपुल्स एक्ट 1950 या 1951। इस एक्ट में बात की गई है कि लोकसभा, राज्यसभा, इन सब के जो कार्यकाल होगा पाँच वर्ष, छः वर्ष जो होगा, इनके सदस्यों का कार्यकाल यही सब होगा। तो अब यहाँ पे एक चीज़ और बता दूं आपको, ध्यान से सुनिएगा। आपको पेपर जो सॉल्व करने हैं, देखिए मैंने यहाँ पे 12 क्वेश्चन बताए, अगर मैं यहाँ पे एनालिसिस आपको दिखाऊं तो अगर फंडामेंटल राइट्स की बात करें तो कई करीब करीब पाँच से छः क्वेश्चन आए हैं फंडामेंटल राइट और डीपीएसपी से, ठीक है। इवन एफडी को भी अगर हम जोड़ दें तो ये क्वेश्चन संख्या जो आठ हो जाती है। तो चार या तीन या चार क्वेश्चन ही ऐसे हैं जो अलग से पूछे गए हैं। तो आपको कोशिश करनी है कि फंडामेंटल राइट्स वाली जो मॉक टेस्ट है वो, डीपीएसपी वाला मॉक टेस्ट और फंडामेंटल ड्यूटी वाला मॉक टेस्ट, ये तीनों मॉक टेस्ट को जाके अच्छे से रिवाइज करिए। इन तीनों मॉक टेस्ट को अच्छे से देखिए, आपकी गलती कहाँ हो रही है उसको भी समझिए। और अगले लेक्चर में तब तक के लिए आप अच्छे से तैयारी करिए, रिवाइज करते रहिए, कॉन्फिडेंस रहिए, आप पेपर कर लेंगे, इतना कॉन्फिडेंस रखिए। आपने अच्छे से पढ़ाई अब तक कर ली है, बस रिवाइज करिए और हिम्मत रखिए। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।